हिंदू पंचांग के अनुसार साल में कुल बारह संक्रांति आती हैं। इन्हीं में से एक है पौष माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली मकर संक्रांति, जिसे शास्त्रों में अन्य सभी संक्रांतियों में सबसे अधिक शुभ और महत्वपूर्ण माना जाता है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव मकर राशि में प्रवेश करते हैं और अपनी गति पुनः प्राप्त करते हैं। इसी कारण से इस दिन सूर्य पूजन का विशेष महत्व माना जाता है। सूर्य देव को अर्घ्य देकर उनके मंत्रों का जाप करने से व्यक्ति को कई विशेष लाभ मिलते हैं। यूं तो मकर संक्रांति का पर्व हमेशा से ही 14 जनवरी को मनाया जाता रहा है, लेकिन इस साल ग्रहों की दिशा को देखते हुए मकर संक्रांति की तिथि में बदलाव आया है, जिसके चलते इस साल मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी। असल में सूर्य देव का धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश 14 जनवरी की रात को दो बजकर चौवन मिनट पर हो रहा है। हिंदू पंचांग में नई तिथि का आरंभ सूर्योदय से होता है, इसलिए मकर संक्रांति 15 जनवरी की पड़ रही है। मकर संक्रांति के दिन पुण्यकाल का समय सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से शाम छह बजकर इक्कीस मिनट तक है। वहीं महापुण्यकाल का समय मकर संक्रांति पर दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से रात नौ बजकर छह मिनट तक रहने वाला है। इस दिन स्नान और दान का समय सुबह पाँच बजकर सात मिनट से सुबह आठ बजकर बारह मिनट तक का है। इसके अलावा पूजा के लिए शुभ समय पुण्यकाल की अवधि है। पुण्यकाल में मकर संक्रांति की पूजा करना बहुत लाभकारी होगा। मकर संक्रांति के दिन सूर्य मकर राशि में जाते हैं और सौभाग्य के मार्ग खोलते हैं, इसलिए इस दिन दान करने का बहुत महत्व माना जाता है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य पूजा और दान करने से जीवन में अपार सफलता मिलने लग जाती है।